आप आप सब बहुत अच्छे से होंगे और अपना अच्छे से द्यान रख रहे होंगे आज मैंने कोई भी ब्लॉग आप लोग के साथ सेर नहीं किया है और क्यों नहीं किया यह मैं आपको आगे बताऊंगी और यह जो सबजिया है मैं आज कल डेली-डेली सब्जी लेते आ रहे हैं और उसको धूल के मैं रखते रह रही हूं और इनको मना करती हूं आप मत लाइए लेकिन फिर भी ला दिये हैं पूरा फ्रीज सब्जीयों से भर चुका है और उनको धूल करके मैं धूब दिखाई थोड़ी देर और सूप अब बस फ्रीज में श्टोर करके रखना है मुझे और यहां पर मैंने आचार बना लिया है आम का और सोचा आप लोग के साथ थोड़ा सा वीडियो थोड़ा सा छोटा सा क्लीप आप लोग के साथ सेयर करूं और दिखा दो कि कैसा दिख रहा है देखने में कैसा है तो फिर बने रहे हैं मेरे ब्लॉग में और देखते रहे हैं सच में मैं आप लोगों को बता रही हूं कि जब मैं वीडियो एडिट कर रही हूं तो मेरे मूं में पानी आ रहा है इस आम के अचार को देख करके तो फिर बने रहेगा और देखते रहे हैं आज मैंने कोई भी ब्लोग सूपने किया है और आज मेरा दिन भर आचार बनाने में निकल गया आम के सीजन में आम का आचार तो सभी बनाते हैं और मैंने भी आचार बनाना सीख लिया है तो अब हर साल बनाती हूं और उतना ही बनाती हूं जितना हम लोग एक साल के अंदर ख अच्छा लगता है इसलिए आप लोग के साथ शेयर नहीं किया और आज जो मैंने कोई ब्लॉग वगेरा सूट नहीं किया तो सुचा चलो आज आप लोग से बाते कर लेती हूं तो से बार-बार मेरा कोसिस कर रही हूं कि डेली ब्लॉग आप लोग के साथ सेयर करूं और बहुत ही मियनत लगता है तो आप लोग समझ सकते होंगे जो यूटूबर है वो तो समझता होगा और बहुत ही मियनत लगती है बहुत ही मियनत करना पड़ता है उसके बाद ही हम लोग वीडियो और इतनी लोगों को मैंने सबस्क्राइब किया है सब गया वीडियो पर मेरा ने 1 창 치सी डाता है पुरा खत्म हो जाता है इतना जाला मिंद खार आप रहे हैं वीडियो पे रखके बेटा हेलो बोलो बोलो ममा को सपोर्ट करिये जो से बोलो ओके थैंक यू बेटा तो आप लोग को मेरी बेटी भी बोल रही है तो प्लीज सपोर्ट करें और बस आज की वीडियो में इतना ही जोप आपको मेरा ये व्लोग पसंद आया होगा प्लीज लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेयर जरूर करें ताकि मेरी आने वाली हर नई अपडेट सबसे पहले आप सबी को मिले इसी के साथ धन्यवाद स्री रादे रादे बहुत बहुत धन्यवाद मेरी वीडियो पूरा देखने के लिए